किसने नजर लगाया रे शुभमन गिल को? किसने नजर लगाया भाई रोहित शर्मा को? कौन है रे भाई, कौन यहाँ पे जादू मंत्र कर रहे हैं घर में बैठ के? सीधा सीधा यहाँ पे आ जाओ। पहले कह रहा हूँ भाई, जो लोग भी यहाँ पे नजर लगा रहे हो शुभमन गिल को, रोहित शर्मा को, सबसे पहले कह रहा हूँ घर में आके भाई यहाँ पे तेरे ऊपर भाई यहाँ पे ऐसा मंत्र मारूंगा कि जिंदगी भर भाई बवासीर होके रखेगा। कौन है भाई, कौन मंत्र मार रहे हो शुभमन गिल को? कौन भाई यहाँ पे रोहित शर्मा को मंत्र मार के आउट करवाए रे? तुम्हारी ऐसी की तैसी। भाई यहाँ पे रोहित शर्मा ने आज जो इनिंग खेली है, ये कोई ना कोई घर बैठ के रोहित शर्मा के ऊपर मंत्र मारा है। रोहित शर्मा 47 रन पे आउट हुआ। बताओ वो बंदे इस तरीके से धो रहे थे आज न्यूजीलैंड को कि न्यूजीलैंड वाले भाई यहाँ पे पानी पानी हो गए। वो लोगों को समझ ही नहीं आ रहा है कि भाई किस तरह आउट करे रोहित शर्मा को। लेकिन कोई तो है जो मंत्र मार रहा था। कौन हो बे, कौन हो भाई, कौन हो मंत्र, कौन मार रहे हो भाई? सच्ची कह रहा हूँ, यहाँ से मैं इधर से मैं मंत्र मारूंगा, जिंदगी भर भाई बवासीर हो गए, खून हो गए हमेशा, सच्ची कह रहा हूँ। और शुभमन गिल को मंत्र मार के हैमस्ट्रिंग दिलवाए, वहां पे वो इंजरी दिलवाए। कौन है रे भाई, बाहर निकल, तेरी ऐसी की तैसी। सच्ची कह रहा हूं आज दोस्तों, मजाक से हटके, लेकिन आज टीम इंडिया ने बहुत अच्छा खेला है। लेकिन हमारे प्लेयर शुभमन गिल को बीच में इंजरी मिली जिसकी वजह से वो बाहर चला गया। लेकिन आज सेमीफाइनल के जिस तरह की शुरुआत दी है रोहित शर्मा ने, रोहित शर्मा ने लिटरली बदला लिया है। लेकिन ये कोई ना कोई घर में बैठ के यहाँ पे हवन करवा रहा है या फिर भाई झाड़ फूक वाले बाबा को बुलवा के मंत्र मरवाए इंडियन प्लेयर के ऊपर, जिसके वजह से रोहित शर्मा आउट हुआ और जिसके वजह से शुभमन गिल की इंजरी हुई। कोई तो है, सच्ची कह रहा हूँ, कोई तो है। मेरे को लग रहा है भाई पड़ोस के फरीद भाई है <laughs> या फिर कोई तो है जो जलन बहुत हो रही है इंडियन टीम से, वो लोग ऐसा कर रहे हैं, सच्ची कह रहा हूं मैं। ये देखो आज की इनिंग गाइस बहुत अच्छी इनिंग थी, मतलब आप कह सकते हो टीम इंडिया ने जो गलतियां यहाँ पे दो वर्ल्ड कप में की है ना, वो गलतियों को नहीं दोहराया है। और टीम इंडिया बहुत बेटर पोजीशन में थी। रोहित शर्मा के लिए भाई, शुभमन गिल के लिए भाई क्या ताली, मतलब ये सब कुछ नहीं, बहुत कम चीजें हैं। मैं तो कह रहा हूं भाई टीम इंडिया ने आज जिस तरह का स्टार्ट दिया है, ये आप कह सकते हो रोहित शर्मा की स्ट्रेटेजी की वजह से। रोहित शर्मा को अगर आपने फोकस किया होगा, मैं आप लोग शायद मैच नहीं देख रहे थे या फिर आप लोगों को दिखा नहीं, रोहित शर्मा हर एक मोमेंट देख रहे थे और वो हर एक मोमेंट पे अपनी प्लानिंग कर रहे थे, ठीक है। इसीलिए रोहित शर्मा स्पेशल है, इसीलिए उसको हिटमैन कहा जाता है और टीम इंडिया की सक्सेस जो है ना इसलिए होती है। लेकिन कोई तो मंत्र मार रहा है, पहले इस वीडियो को शेयर कर दो, ठीक है, जो मंत्र मार रहा है उसके तक पहुंच जाए कि भाई यहां से राहुल शाह जो है, राहुल भाई तुम्हें यहाँ पे आगाह कर रहा है, राहुल भाई चेतावनी दे रहा है कि भाई मंत्र ना मारो, यहाँ पे फेयर गेम खेलने दो। जो लोग भी मंत्र मार रहे हो, बाबा बाबा बुला के यहाँ पे हकीम वकीम जो भी है बुला के मंत्र मरवा रहे हो। रोहित शर्मा ने 47 रन मारे, बंदा छक्का मारने गया, कोई दिक्कत नहीं, लग गई, आउट हो गया वहां पे। लेकिन जिस तरह का स्टार्ट रोहित शर्मा ने दिया, मेरे को तो लग रहा था कि भाई रोहित शर्मा यहाँ पे टी ट्वेंटी मैचेस खेल रहा है, उसको कोई बताओ भाई वहां पे 50 ओवर का मैच है, न्यूजीलैंड के बॉलर थे वो, टेरेंट बोल्ट था, टीम साउदी था, लॉकी फर्ग्यूसन था, उनको वो ऐसे धो रहे हैं जैसे भाई वो गली क्रिकेट में बच्चे बॉलिंग कर रहे हैं, बड़े प्लेयर जो मारते छक्के चौके खिड़कियां तोड़ते हैं, उस तरह की बैटिंग कर रहा था। रोहित शर्मा के इंटेंट देखा भाई आज ने, रोहित शर्मा के इंटेंट आप लोगों ने देखा?
जिस तरह का इंटेंट रोहित शर्मा ने दिखाया, गजब का इंटेंट दिखाया। लेकिन सबसे बेस्ट अगर मैं कहूँ तो शुभमन गिल का था। शुभमन गिल ने मतलब आप कह सकते हो बहुत अच्छी इनिंग खेली। वो हंड्रेड तक पहुँचने वाले थे, लेकिन किसी ने मंत्र मार के उसके हैमस्ट्रिंग में इंजरी दिलवाई है, जिसकी वजह से उसको भेजा गया वापस ड्रेसिंग रूम में। और इसमें आप कह सकते हो रोहित शर्मा का, मैं आप कह सकते हो कैप्टन के हिसाब से बहुत अच्छा डिसीज़न था कि अपने प्लेयर को उसने इंजरी में खिलवाया नहीं, चांसेस नहीं लिया। चांसेस नहीं लिया रोहित शर्मा ने। और यही चीज़ें जो है मुझे रोहित शर्मा के लिए आप कह सकते हो और दिलों में प्यार बढ़ाती है। यही चीज़ें। जिस तरह की इनिंग आज यहाँ पे शुभमन गिल खेल रहे थे, बीच में उसका इंजरी हुआ, रोहित शर्मा ने उनको कहा कि तू भाई आजा, तू चल अभी तू बैठ, थोड़ी देर रेस्ट कर, हमारे पास और भी बैट्समैन है, उनको बैटिंग करने थे लास्ट में अगर कुछ सिचुएशन आते हैं, विकेट विकेट गिर जाते, तू फिर आना और फिर धोना। यहाँ पे ये अच्छी स्ट्रेटेजी आप कह सकते हो, एक समझदार कप्तान की ये स्ट्रेटेजी है कि अपने प्लेयर को वो बैक कर रहे हैं, अपने प्लेयर को वो ऐसे सिचुएशन में डाल रहे हैं कि वो गलत शॉट खेल के आउट हो जाए, और ये चीजें आज देखने मिली। लेकिन भाई टीम इंडिया ने आज दिल खुश कर दिया। आप लोग तो भाई यहाँ पे मैच एंजॉय कर रहे होगे, मैं यहाँ पे खूब पूरा भाई कूद कूद के मैचेस देख रहा। जब यहाँ पे रोहित शर्मा के छक्के चौके लग रहे थे, जब शुभमन गिल के छक्के चौके लग रहे थे, और मतलब यहाँ पे सारा भाभी भी आई थी स्टेडियम के अंदर, मतलब पूरा आप कह सकते हो खुशी वाला माहौल है। अभी यहाँ से जो स्कोर है हमारा यहाँ पे ऑलरेडी 177 हो गया है, तो अभी से हम यहाँ से चाह रहे हैं कि 420 430 का स्कोर अगर इंडियन टीम कर लेती है तो आज का सेमीफाइनल भाई अपना है। और ये जो मंत्र वंतर मार के जो हकीम लुक्के वगैरह को बुला के ये लोग ने मंत्र मरवाया ना, ये मंत्र आज काम नहीं करने वाला है, क्योंकि भगवान श्री राम का आशीर्वाद हमारे प्लेयरों के ऊपर है, भगवान श्री कृष्ण का आशीर्वाद हमारे प्लेयरों के ऊपर है। तो किसी का मंत्र काम नहीं करेगा, क्योंकि भगवान जब खुद आशीर्वाद देते हैं ना किसी भी प्लेयर को या फिर किसी भी इंसान को, तो उसके सामने ये भूत प्रेत वाले भाई मंत्र काम नहीं करते। जो लोग भी मंत्र मार रहे हो तो सच्ची कह रहा हूं, इधर से मैं मंत्र मरवाऊँगा, बाबा सीर होगा, सच्ची कह रहा हूँ, काउंटर मंत्र मरवाऊँगा। जिन लोगों ने मंत्र मरवाए, जीतने जो आते इंडिया को सेमीफाइनल, जीतने जो इंडिया को भाई वर्ल्ड कप, ठीक है, ये नहीं चलेगा यहाँ पे भाई घर बैठे बैठे मंत्र मरवा रहे हो, सबको मैं कह रहा हूँ यहाँ पे।